दोस्तो इतने दिनों से Redmi Note 7 स्मार्टफोन की बहुत जादा चर्चा हो रही थी और इस स्मार्टफोन के अंदर कह रहे थे कि जो Redmi स्मार्टफोन होने वाला है इसकी अपनोड सीरिस आने वाली है तो कह रहे हैं इसके अंदर आपको 48 बैक में आपको ग्रेडियंट वाला डिजाइन मिलेगा जैसे की काफी सुंदर कलर फूजर डिजाइन आपको पैनल में तहाए और इस स्मार्टफोन के अंदर आपको एक और खुशकबरी बताएदू कि इस स्मार्टफोन के अदर आपको गोरिला ग्लास 6 की प्रोटेक्शन स्मार्टफोन के अदर देखने को मिल जाती है बल्लब कि प्रोटेक्शन वाइस आपका जो स्मार्टफोन होने वाला यह बहुत जादा ही अच्छा होने वाला है क्योंकि गोरिला ग्लास 6 की प्रोटेक्शन ही मिलने वाली आपको इस स्मार्टफोन के साथ में अब बात करत बात लगी कि शामी वालों ने कुछ अलग काम दिया क्योंकि रेडमी आप जो नोट 7 आ रहा है इसके अंदर तो 48 मेगा पिक्सल देना ज़रूरी मनता है और कुछ अलग करना चाहती है इस वारी रेडमी और इसे साथ आपको ड्यूल कैमरा मिलने वाला है ठीक है और जो डिज इस पॉंट 3 इंच की फुल एच्टी प्लस डिस्प्ले वाली आपको डिस्प्ले मिलेगी इस स्मार्टफोन के दर और आपको जो रेजुलूशन मिलेगा वह आपको 1080p वाला ही देखने को मिलेगा मतलब कि आपको अपने कैमरा से 4K रिकॉर्डिंग राम से ही कर सकते हो दो ऑपम्रा यह देखने कंपित तंही एक दिन पूरा राम से निकलेगा इतनी जाता मुलाबặर अश्वाम से प्लाम से एक दिन पूरा राम निकलेगा इकंप हमाट बैटरी यह एतनी ज्वाल मिल जाती है इस उसमार्टफोन के अदर आंको 3.5 mm डाजाक भी देखना को मिल क्योंकि जो 48MP का camera है वो जो compatibility होती है ना कहते है कि जो camera और चिप होती है उसका अगर मेल ना मिले तो camera अच्छा नहीं वक कर पाएगा तो कह रहा है कि snapdragon 660 जो है ना वो जो 48MP का camera उसको संभाल नहीं पाएगा तो इस करके chances ज्यादा बढ़ जाते है कि आपको snapdragon 675 का processor smartphone देखने को मिले दोस्तो अगर आपको यह जो smartphone है इस smartphone की जो launch होने वाली है यह चैनल में होने वाली है 10 जन्वरी को दोस्तों अगर आपको smartphone के बारे में और कोई update पूछने हो सारे मैं आपको दीरे दीरे update पताते रहूं है smartphone के अभी कुछ यह सारे updates है जो निकल के है smartphone के आपको काफी साथ helpful लोगी है और काफी साथ informative लोगी है अगर आपको smartphone के बारे में कोई और चीज पहुने है तो आपको नीचे जाके subscribe जो बटन होता उसको दबा दिया और साथ में बेल अप्शन में दबाए ताकि आपको smartphone के बारे में और सारे update मिलने तो